मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। हम बात करेंगे सफल होने के लिए अपने अंदर कैसे आकर्षण पैदा करें। A secret powerful mantra for attraction. ज्ञान का आकर्षण, रूप रंग का आकर्षण, काबिलियत का आकर्षण, स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण, वाणी और अभिव्यक्ति का आकर्षण। ये आकर्षण, ये गुण अगर आपके अंदर हैं तो आप दुनिया के सबसे सफल व्यक्ति बन सकते हैं। आप रातों रात सफलता के चरम सीमा पर पहुंच सकते हैं। लोग आपकी गुणगान करने लगेंगे। आप जिस क्षेत्र में काम करेंगे उसी क्षेत्र में आप सफलता आपकी चरण चूमने लगेगी। लेकिन सफलता की जो पहली सीढ़ी है या पहला नियम है, आप ये कैसे समझें कि आप सफल हो रहे हैं या सफलता आपकी तरफ बढ़ रही है? देखिए, अगर लोग आपकी तरफ झुकने लगे, आपकी बातों को सुनने लगे, आपकी तरफ लोगों का आकर्षण होना शुरू हो जाए, आपको पब्लिक पॉपुलैरिटी मिलना शुरू हो जाए, तो आप समझ सकते हैं कि आप सफल हो रहे हैं, सफलता आपकी तरफ बढ़ रही है। मनोवैज्ञानिक के अनुसार भी हर इंसान के अंदर कोई न कोई आकर्षण या खूबी होता है जिससे सारी दुनिया उसके तरफ आकर्षित हो जाता है। अब ये खूबी ज्ञान का आकर्षण हो सकता है, रूप रंग का आकर्षण हो सकता है, स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण हो सकता है, वाणी और अभिव्यक्ति का आकर्षण हो सकता है, काबिलियत का आकर्षण हो सकता है। अगर ये आकर्षण आपके अंदर हैं तो आप इसको कैसे बढ़ा सकते हैं, या अगर ये आकर्षण या ये खूबियाँ, ये गुण आपके अंदर नहीं है तो आप इसको कैसे पैदा कर सकते हैं, इस विषय पर हम आपको आगे बताएंगे। लेकिन आपको ये समझाते हैं कि अगर आपके अंदर ज्ञान का आकर्षण है, आपके अंदर ज्ञान की खूबी है, जैसे आपने एक कंप्यूटर शॉप ओपन किया, अगर आपको कंप्यूटर के बारे में अच्छी नॉलेज है, अच्छी ज्ञान है, तो लोग, ग्राहक आपके पास आएंगे, आपसे सलाह लेंगे, आपकी दुकानदारी बहुत अच्छी चलेगी। उसी तरह से अगर आपके अंदर रूप रंग का आकर्षण है तो आप रातों रात फिल्म, मीडिया, टेलीविज़न का स्टार बन सकते हैं। वहाँ आपको सफलता मिलना शुरू हो जाएगा। इसी तरह से अगर आपके अंदर वाणी और अभिव्यक्ति का आकर्षण है तो आप अपने वाणी, आप अपने जो बोलने की क्षमता है, जो आपकी आवाज़ में जो दम है, उससे भी आप सफल हो सकते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ अपने वाणी और अभिव्यक्ति के कारण सफल हो गए। सिर्फ उनके अंदर एक बोलने की क्षमता है, उनकी बातों में एक दम लगती है और उसी वजह से वो सफल हो गए।
इसके अलावा स्वभाव और व्यवहार के कारण भी आप सफल हो सकते हैं। आपके अंदर जो काबिलियत है आप उससे भी सफल हो सकते हैं। अगर आप किसी सॉफ्टवेयर कंपनी में काम करते हैं, किसी IT company में काम करते हैं, तो आप जिस फील्ड में, जिस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, उस क्षेत्र में अगर आपको एक एक्सपर्ट की नॉलेज हो गई है, आप एक्सपर्ट हो गए हैं, तो लोगों का आपकी तरफ झुकाव हो सकता है और आप सफल हो सकते हैं। लेकिन ये जो गुण है, ये खूबियां हैं, ये जो आकर्षण है, ये आकर्षण अलग-अलग ग्रह से आती है। हर एक ग्रह के अंदर एक विशेष तरह का आकर्षण होता है, जैसे सूर्य, शनि, शुक्र, बृहस्पति, चंद्रमा, बुध, मंगल, राहु, केतु। ये आकर्षण अच्छा या बुरा भी हो सकता है। अच्छे ग्रह से अच्छे लोगों को आकर्षित करते हैं और बुरे ग्रह बुरे लोगों को आकर्षित करते हैं। तो अगर आपके अंदर एक अच्छे ग्रह की आकर्षण है तो निश्चित रूप से आपके तरफ अच्छे लोग आकर्षित होंगे और अच्छे लोगों के साथ आपको सफल होने में मददगार साबित हो सकता है। इसके अलावा जो बुरे ग्रह हैं, जैसे मंगल है, शनि है, राहु केतु है, अगर ये आपके अंदर बुरे आकर्षण पैदा कर रहे हैं तो बुरे लोग आपके तरफ आकर्षित होंगे और आपके साथ अगर बुरे लोग हो तो आपकी ज़िंदगी को ये तबाह कर सकती है। तो हम आपको आगे बताएंगे कि आप बुरे आकर्षण से कैसे बच सकते हैं, लेकिन हम उसके पहले आपको ये बताते हैं कि क्या होता है ज्ञान का आकर्षण। ज्ञान के आकर्षण के लिए बृहस्पति ग्रह जिम्मेदार होता है। चूँकि बृहस्पति ज्ञान और धर्म के ग्रह माने जाते हैं, इसलिए ज्ञान जिस क्षेत्र में होगा उस क्षेत्र में आपकी तरफ सारी दुनिया आकर्षित हो जाएगी और आप एक शक्तिशाली सफल व्यक्ति बन जाएंगे। मैंने आपको पहले भी बताया कि अगर आपकी ज्ञान किसी खास क्षेत्र में है, जैसे आप किसी फील्ड में काम करते हैं, उस फील्ड के आप एक्सपर्ट हो गए हैं, उस क्षेत्र में आप एक्सपर्ट हो गए हैं, तो लोगों की झुकाव आपके तरफ बढ़ जाएगी। आपके पास लोग आएंगे सलाह लेने के लिए, ज्ञान के लिए, एडवाइस लेने के लिए, और आप रातों रात सफल बन जाएंगे और सफलता आपकी चरण चूमने लगेगी। इसके अलावा हम ये भी समझते हैं कि क्या होता है रूप और सौंदर्य का आकर्षण। रूप और सौंदर्य के आकर्षण के लिए शुक्र ग्रह जिम्मेदार माने जाते हैं। अगर आपका शुक्र बलवान है तो सारी दुनिया आपके सौंदर्य और ग्लैमर की तरफ आकर्षित हो जाएगी और आप एक शक्तिशाली सफल व्यक्ति बन सकते हैं। जैसे अगर आपकी रूप और सौंदर्य अच्छी है, आप देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, तो आप फिल्म में, मीडिया में, टेलीविज़न में आप एक स्टार बन सकते हैं, आप सफल हो सकते हैं, आप रातों रात सफलता की चरम सीमा पर पहुंच सकते हैं अगर आपके अंदर रूप और सौंदर्य का आकर्षण है।
इसके साथ साथ हम आपको ये बताते हैं, हम ये चर्चा करते हैं कि प्रेम और सौंदर्य का आकर्षण आप कैसे बढ़ाएं अपने अंदर। ये जरूरी है कि आपके अंदर कोई ना कोई एक खास आकर्षण होनी चाहिए, तभी आप सफल हो पाएंगे। चाहे वो प्रेम और सौंदर्य का आकर्षण हो, चाहे वो वाणी और स्वभाव का आकर्षण हो, या आपका व्यवहार का आकर्षण हो, या आपकी काबिलियत का आकर्षण हो। तो अगर आपके अंदर प्रेम और सौंदर्य का आकर्षण है तो आप इसको कैसे बढ़ा सकते हैं, अगर ये नहीं है तो आप इसको कैसे पैदा कर सकते हैं। शुक्र ग्रह प्रेम और सौंदर्य का आकर्षण पैदा करता है, यानी शुक्र ग्रह प्रबल होने से आप बहुत अच्छे दिखेंगे और सौंदर्य संपन्न हो जाएंगे और सफलता आपके चरण चूमने लगेंगे। तो प्रेम और सौंदर्य का आकर्षण बढ़ाने के लिए आपको क्या करना है? सबसे पहली बात, अपने शरीर और कपड़े की साफ सफाई का ध्यान रखें। रोजाना सुबह स्नान के बाद गुलाब का सुगंध अपने नाभि, कंठ, दोनों कान के पीछे, हाथ में मणिबंध के पास तथा अपने हृदय के आसपास लगाएं। गुलाबी, बैगनी और क्रीम रंग का प्रयोग ज़्यादा करें। खूब पानी पिए और इस मंत्र का जाप करें जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। मंत्र है ओम ह्रीं रेतस स्तंभ ह्रीं स्वाहा। दूसरा मंत्र है ओम शुम शुक्राय नमः। तो ये दो मंत्र अगर आप जपेंगे और इसके साथ साथ अगर आपको मैंने जो उपाय बताए हैं करेंगे तो निश्चित रूप से आपके अंदर प्रेम और सौंदर्य का आकर्षण बढ़ेगा और इस वजह से आप फिल्म, मीडिया, टेलीविज़न में एक स्टार बन सकते हैं, सफल हो सकते हैं। इसके साथ साथ हम आपको ये बताते हैं कि स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण आप कैसे बढ़ाएं। देखिए, चंद्रमा से स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण पैदा होता है। आपका स्वभाव और व्यवहार इतना अच्छा होगा कि लोग आपके तरफ आकर्षित होने लगेंगे, आपसे बात करने की लोगों का मन करने लगेगा, सहज रूप से आपके तरफ सारी दुनिया आकर्षित होने लगेगी और आप एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं अपने स्वभाव और व्यवहार के कारण। तो स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण आप अपने अंदर कैसे बढ़ा सकते हैं, या आपके अंदर अगर ये आकर्षण नहीं है तो आप इसको कैसे पैदा कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि काले और भूरे रंग का प्रयोग ना करें। भगवान शिव की पूजा और मंत्र जपें। पानी की बर्बादी आप ना करें। अपने माताजी का ध्यान रखें और ये मंत्र जपें। मंत्र है ओम नमः शिवाय या नमः शिवाय। अगर आप ये मंत्र अपने लिए जपते हैं तो आपको नमः शिवाय की जप करनी है। अगर आप इस, इस मंत्र का जप दूसरों के लिए करते हैं तो ओम नमः शिवाय की जप करनी है। इसके साथ साथ आप एक मंत्र और जप कर सकते हैं, वो है ओम चंद्रमसे नमः।
तो अगर आप अपने अंदर स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण पैदा करना चाहते हैं तो जो मैंने आपको उपाय बताए हैं आप इसका उपाय करें, निश्चित रूप से आपके अंदर स्वभाव और आकर्षण का गुण पैदा हो जाएगा और आप सफल हो सकते हैं। इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण बातें हैं, वाणी और अभिव्यक्ति का आकर्षण आप अपने अंदर कैसे बढ़ा सकते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया है कि बहुत सारे लोग सफल हुए हैं सिर्फ इस कारण कि उनकी वाणी, उनकी अभिव्यक्ति, उनकी प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी थी और इस वजह से वो सफल हो गए। आपने देखा होगा कि बहुत सारे हमारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ अपनी अभिव्यक्ति, अपनी वाणी की वजह से इतने सफल हो गए कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आप अपने अंदर वाणी और अभिव्यक्ति, प्रेजेंटेशन का आकर्षण बढ़ाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या उपाय करना है। सबसे पहला उपाय, रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। सुबह और शाम गायत्री मंत्र का एक से आठ बार आपको जाप करना है। हल्के रंग, हल्के हरे रंग और नीले रंग का प्रयोग करें, लाल रंग का प्रयोग आप ना करें। अच्छी वाणी के लिए अगर आप चाहते हैं कि कोई रत्न पहने तो एक पेरीडॉट नाम की रत्न आती है जिसको आप चांदी में बनवा करके अपने दाएँ हाथ के सबसे छोटी उंगली में धारण कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप एक मंत्र की जाप और कर सकते हैं, वो मंत्र है ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः। तो अगर आप ये उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपके अंदर वाणी और अभिव्यक्ति का आकर्षण पैदा होगा, लोग आपके तरफ खींच चले आएंगे और आप एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। इसके साथ साथ ज्ञान और अध्यात्म का आकर्षण, अगर आप चाहते हैं कि आपके अंदर ज्ञान हो, अध्यात्म का आकर्षण हो, लोग आपकी तरफ बरबस ही खींचे चले आए, तो आपको निश्चित रूप से अपने बृहस्पति ग्रह को मजबूत करना है, स्ट्रॉन्ग करना है। इसके लिए क्या करना है आपको, सुबह में केले का सेवन करें, भगवान सूर्य को जल में हल्दी मिलाकर जल अर्पित करना है और एक सिंपल सा मंत्र है वो आपको जप करना है, ओम ब्रीम बृहस्पति नमः, ओम ब्रीम बृहस्पति नमः। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके ज़िंदगी में ज्ञान का आकर्षण हो, अध्यात्म का आकर्षण हो, तो इसके लिए आप ये उपाय करें तो निश्चित रूप से आपको इसमें सफलता मिलना शुरू हो जाएगा। इसके साथ साथ जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि आप अपने अंदर तीव्र आकर्षण कैसे पैदा करें। जैसे मैंने आपको बताया कि रूप सौंदर्य का आकर्षण, ज्ञान का आकर्षण, स्वभाव और व्यवहार का आकर्षण, वाणी और अभिव्यक्ति का आकर्षण, अगर ये सारे आकर्षण आपके अंदर हो जाए तो आप समझ लीजिए कि आप रातों रात एक ऐसे सफल व्यक्ति बन जाएंगे जिसकी कल्पना आप भी नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके अंदर एक तीव्र आकर्षण पैदा हो तो इसके लिए आपको जो चंद्र है और शुक्र ग्रह है, इसको मजबूत करना पड़ता है, इसको स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है। देखिए, आप कैसे समझेंगे कि आपके अंदर तीव्र आकर्षण पैदा हो रहा है? अगर अचानक से बहुत सारे लोग आपके तरफ आकर्षित होने लगे तो समझ लीजिए कि शुक्र और चंद्रमा आपके अंदर तीव्र आकर्षण पैदा कर रहा है। शुक्र और चंद्रमा तीव्र आकर्षण पैदा करते हैं और पब्लिक पॉपुलैरिटी को जादू की तरह बढ़ा देते हैं और आप रातों रात सफलता के चरम पर पहुंच जाते हैं। तो मैंने आपको पहले बताया कि कैसे आप चंद्र को मजबूत कर सकते हैं, कैसे आप शुक्र को मजबूत कर सकते हैं। तो यानी अगर आपके अंदर ये सारे गुण आ जाएं, रूप सौंदर्य का गुण, वाणी का गुण, ज्ञान का गुण, स्वभाव का गुण, अभिव्यक्ति का गुण, तो आप एक, आपके अंदर एक तीव्र आकर्षण पैदा हो जाएगा और आप एक सफल व्यक्ति बन सकते हैं। तो मैंने आपको पहले ही उपाय बता दिया है कि आप अपने अंदर कैसे आकर्षण पैदा कर सकते हैं। अगर आप उन उपाय को करेंगे तो निश्चित रूप से आपके अंदर एक तीव्र आकर्षण पैदा हो जाएगा। अब बात यह है कि बहुत सारे लोग इतने सारे उपाय नहीं कर पाते हैं। लोगों को ऑफिस जाना होता है, काम करना होता है, उनकी ज़िंदगी में बहुत सारी कठिनाइयाँ हैं, बहुत सारी दिक्कत हैं और समय नहीं मिल पाती है। तो उन लोगों के लिए क्या करना है, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके अंदर एक आकर्षण हो तो आपको सिर्फ दो उपाय करनी है। पहली उपाय, सुबह रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अर्पित करें, ये पहली उपाय है। दूसरी उपाय, सुबह और शाम गायत्री मंत्र का एक सौ आठ बार जप करें। गायत्री मंत्र है ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। देखिए, गायत्री मंत्र में 24 बीज मंत्र से है, बना हुआ है ये, इसके अंदर 24 बीज मंत्र की शक्ति है। तो अगर आप गायत्री मंत्र का जप करते हैं तो आप 24 गुण, 24 जो तत्व है, एलिमेंट है, उसको आप अपने तरफ आकर्षित करते हैं और आपके अंदर एक तीव्र आकर्षण पैदा हो सकता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके अंदर तीव्र आकर्षण पैदा हो तो जो उपाय मैंने आपको पहले बताया है वो भी आप कर सकते हैं, नहीं तो कम से कम आप ये दो उपाय को करें तो आपके अंदर आकर्षण पैदा होगा और आप एक सफल, सफल व्यक्ति बन सकते हैं। ये तो पहली बात हुई। दूसरी बात, इसके साथ साथ आपको एक उपाय और करनी है। रात को सोने से पहले जब आप अपने, अपने बिस्तर पर सोने जाते हैं तो क्या करना है कि सोने से पहले आपको विजुअलाइजेशन करना है, एक कल्पना करना है कि आप एक सफल व्यक्ति हैं। आपको ये बोलना है कि मैं एक सफल व्यक्ति हूँ, सफलता मेरी चरण चूम रही है, दुनिया की सारी सफलता मेरी तरफ आकर्षित हो रही है। इस विजुअलाइजेशन से या इसको करते करते जब आप सोएंगे तो सारी रात ये आपके दिमाग में चलती रहेगी और ये जो इन्फॉर्मेशन जो आपने कॉन्शियस माइंड से सोचा है वो आपके अवचेतन मन में जाएगा, आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा और ये पूरे यूनिवर्स ब्रह्मांड को ट्रांसमिट हो जाएगा और सारी प्रकृति, ब्रह्मांड, ईश्वर आपको सफलता दिलाने में मदद करने लगेगी। तो ये उपाय भी आपको करनी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने सगे संबंधियों के साथ, ताकि अगर उनके ज़िंदगी में कोई आकर्षण नहीं है तो वो भी इस वीडियो का फ़ायदा फ़ायदा उठा करके अपने अंदर एक आकर्षण पैदा कर सकते हैं और जीवन में सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मैं अपने विद्वान दर्शकों को नमस्कार करता हूँ। धन्यवाद।